मुंबई की लाइफ लाइफ लाइन कही जाने वाली मुंबई लोकल फिर से आम जन्मानस के लिए बंध होने वाली है कुरोना के मामले में हो रही बड़ोधरी को देखते हुए सरकार ने यकटिन फैसला लिया है इसके पीचे सबसे बड़ा हाथ आम जन्ता की लापरवाहियों को माना जा रहा है ऐसे हालाथ पिछले साल सितंबर 2020 में थे उस वक्त कुरोना भी बीक पर था और लोकल ट्रेनों में आम यात्रियों को अनुमती नहीं थी अब दोबारा वही सीती पैदा हो गई है राज्य सरकार की नई गाइलाइन्स के बाद रेलवे ने भी सपष्ट किया है कि केवल अति आवशक सेवा से चुड़े लोगों को ही एंडरी मिलेगी नए बंदनों के बीच ये ध्यान रहे कि जो यात्रि लंबी दूरी की मेल एक्सपेस ट्रेन पकड़ने के लिए अपने गंतव्य स्थानों से निकलते हैं वे लोकल ट्रेन में सफर कर सकते हैं मुंबई आने वाले और मुंबई से जाने वाले लोग आरक्षिट टिकेट दिखा कर लोकल ट्रेन का टिकेट प्राप्त कर सकते हैं रेलवी द्वारा पिछले साल की तरह ही पहचान पत्तर धारकों को स्टेशन में प्रविश देने की प्रक्रिया शुरू हो गई है चिकित्सा, पुलिस, सरकारी कर्मचारी, बैंक, वित्त, वीमा सेवा के कर्मचारी और राज्य सरकार की नई गाइडलाइन्स में स्पीकरूट की गई श्रीनी को ही अनुमती रही गी इसके अलावा समय समय पर राज्य सरकार द्वारा होने वाले बदलाब के बाद अन्य श्रीनी को इसमें जोड़ा जाएगा सरकार के इस पैसले से लोकल ट्रेन में यात्रा करने वाले लोगों में हताशा और निराशा है लोगों की मांग ये है कि सरकार कडे नियम लागू कर पुन्न लोकल ट्रेन पूश रूप करें जिससे रोजमर्रा के काम करने वाले लोगों को राहत मिल सकी